हेलो स्टुडेंट्स मैं प्रग्या पांडे गेस्ट लेक्चर गवर्मेंट पीछी कॉलेज बेमितरा आज का हमारा टॉपिक है एसल पीडियसी फैमिली यह जो एसल पीडियसी फैमिली है यह यह दाय कोटलेडनी फैमिली से बिलॉंग करते हैं और इनके क्लासिफिकेशन सबसे पहले अगर इनके टैक्सोनॉमिक सिस्टम के अगर हम बात करें तो यह आते हैं डिविजन स्परमेटोफाइटर में सबडिविशन अंजियोसपरम्स दायकोटलेडन्स क्लास ग्यमोपेटली सबक्लास बायकारपली सीरीज और जैंशने इस और इनके फैमिली है ऐसके लिए पीडियसी फैमिली अगर हम इसके जोग्रफिकल डिस्टिब्यूशन की बात करें कि यह प्लान्ट यह फैमिली के जो जायतर कहां पाये जाते हैं तो यह जो फैमिली है यह जो फैमिली में पाये जाते हैं जहां पर ज्यादा टैंपरेचर नाहीं ज्यादा वाम हो नाहीं ज्यादा चिलिंग हो तो इन बिट्वीन का ओर टेंपरेचर रहता है, आप्टिमम टेंपरेचर वहां पर यह फैमली के इस्पिशीज में पाय जाते हैं इस इस्पिशीज के अगर हम बात करें तो इसमें 280 जनरा इसमें इंकलूड़ड हैं जिसमें 1800 इन्सपिशीज पाय जाती है अगर हम इसके जनरल केरेक्टर्स की बात करें वेजिटेटिव की तो इनका जो हैबिट है यह मोस्ती हर्प्स रहेंगे और सम्टाइम्स रहते हैं जैसे केलोट्रॉपिस प्रोसरा हो गए और वुडी क्लाइमबर्स में भी आते हैं कैक्टस लाइक में भी आते हैं जैसे कि अगर यह कैलोट्रॉपिस ग Это का इस समौल ट्रीज में पाया जाता है और अगर यह अगर ईफिफाइ तो यह ऑप इफ़ाइटिक होते हैं कई पाद यह एडियूनिंग परैनियल हर्प्स में भी यह पाया जाते हैं अगर इसंभी में आपाया जाते जाते हैं क्लिम एका पाता है थेडाप फक्रोड़ पेडाल की में पाताा है या पी काप यह फायों अगर कैसे स्वपल बात तो यह यह अगर इनकी थेटाप हम पनाइब वांग वूप कही बात करें तो क्जो ड्री बात करों तो यह होगा इमBT में उनकी स्टैयां फूरे पाए जाता है, cylindrical होते हैं और sometimes green या फिर sometimes brown color shape में पाए जाते हैं, ये erect होते हैं standing ovation में या फिर कही बार ये climbing लटा जैसे position में रहते हैं, ब्रांज जो होते हैं, और pubiscent होते हैं, pubiscent मतलब कि इसमें hairy like appendages उसमें ratio-dare sunrachnaya हमें दिखाई देती है, woody रहती है, woody मतलब कि ऐसे जिसमें splarenchymeter cells या विजायलम जो रहते हैं वह जादा उनका content pin होता है, solid होते हैं, कधोर होंगे, और इनकी अगर stem की बात करें तो एक specific juicy material इसमें पाया जाता है, जिसे हम milky latex कहते हैं, अगर हम इसके leaves की बात कहें तो सबसे पहला तो leaves का simple होता है, सबसे साइल होते हैं, मतलब कि इसमें pedestal नहीं पाया जाता है, sorry, pitool नहीं पाया जाता है, और अगर हम stippuse की बात करें तो इसमें stippuse जो रहते हैं वो absent रहते हैं इसलिए इसे ex stipulate कहा जाता है, और अगर हम इसके venation की बात करें तो यह opposite decusset, sorry, इसके arrangement की या फिर philotexy की अगर हम बात करें तो यह opposite decusset होते हैं, यह पाया जाते हैं, इनकी अगर venation की बात करें तो यह unicostate radiculate venation में पाया जाते हैं, entire margin होती है, अगर हम इसके leaves को अगर touch करें तो हमें waxy coating हमें feel होता है, जो एक fluid यह मखमली जैसे हमें feeling होता है, यह होते हैं, यह होते हैं, वह succulent होते हैं, reduced और absent यह succulent होते हैं, अब next अगर हम floral characters की बात करें तो floral characters में यह mostly cymose होते हैं, cymose में अगर callotropis की बात करें तो यह multicastial cym होते हैं, multicastial cym मतलब कि जो old flower जो रहते हैं वह बीच में पाये जानते हैं, central position में और जो new flower जो रहते हैं वह peripheral region मतलब कि उन्हें surround करके रखते हैं, और बहुत सारी शाखाओं से flower का origin होता है, तो यह bunches में ऐसे पाये जाते हैं, जिसमें old flower जो रहता है वह बीच में present रहेगा, और जो new flower जो रहते हैं वह उनके peripheral region में cover up होते हैं, कुछ कुछ species में यह अंपलेट या फिर रेजिमोस भी होते हैं जिसे एसकलेपियाज हैं स्टैपिला फैमिली में, अगर हम इसके flower की बात करें तो यह ब्रैक्टियेट होते हैं, इसमें प्रेडिसिल पाये जाता है, male और female organs दोनों present रहते हैं और actinomorphic flower हैं, complete flower हैं क्योंकि flower के चारों parts इसमें पाये जाते हैं, कभी-कभी कुछ species जैसे की seropages species हो गया उसमें यह flower जो रहते हैं वो zygomorphic होते हैं और यह pentameras होते हैं 5 petals इसमें पाये जाते हैं, हाइपोगायनस होते हैं जिसमें इनकी जो ओवरी रहती है वो superior होती है अगर हम इनके कैलिक्स की बात करें तो इसमें 5 स्टेपल्स होते हैं जो आपस में एक दूसरे सही free रहते हैं और कभी-कभी somewhat conate at base मतलब की नीचे से जड़ोंगरी समानिये या cone जैसे ही structure लिए हो रहत होते हैं लेकिन कभी-कभी imbricate या फिर क्यूंगरी होते हैं करोला की अगर हम बात करें तो करोला जो रहते हैं वो five petals रहेंगे इसमें आपस में जुड़े हुए रहते हैं गयमो-petalus इसके अगर हम estubation की बात करें तो commonly twisted form होता है लेकिन कुछ-कुछ species में imbricate या फिर velvet भ इसमें zygomorphic होता है क्रिप्टो-stragia species में या जो करोला ट्यूब जो रहता है वो funnel form में रहता है और या जो करोला ट्यूब जो रहता है उसमें बहुत सारे hairy appendages इसमें हमें पाया जाते हैं या हमें दिखाई देते हैं अगर हम अंड्रेश्यम की बात करें तो अंड्रेश्यम इसमें पाया जाता है जो की stigma head से जुड़े हुए रहते हैं जो एंधर्स्ट रहते हैं वो एक five-sided blunt cone में unite होकर के stigma जो head होता है उससे जाकर की unite या फिर attach हुए रहते हैं जिसकी वजह से जो stigma जो है वो gynostagium की तरह form करता है या gynostagium stigma या gynostagium style हम इसे बोलते हैं इस terminology को हम आंधर्स में जो रहते हैं वो two cell structures रहते हैं और इनका pollen जो रहता है जिसमें pollen grain पाया जाता है वो आंधर्सेप के अंदर में ही unite होकर के वहाँ पर place हुआ रहता है जिसे हम pollinia कहते हैं तो हर एक pollinia में हमें two pollinia दिखाए देता है जिसमें two arms रहते हैं और वो अगर हम गायनेश्यम की बात करें तो इसमें two carpals होते हैं जो ki bi-carpillary कहलाते हैं और carpals जो रहते हैं वो नीचे से free रहते हैं लेकिन जब अगर हम apex या उपर पार्ट की और देखे तो वो आपस में जुड़े होए रहते हैं और five lobed इसमें stigma पाया जाता है जो रहती ही वो superior होती है और हर एक लॉक्यूल में एक कार्पल या एक ओवियूलिस में present रहता है इसमें marginal presentation पाया जाता है और इसकी जो style और stigma तू लोब्ड मजब की तू रोज में पाया जाती है और stigma वन से 5 लोब्ड में पाया जाता है हम अगर इसके fruits की बात करें तो fruit इसमें follicle form में पाया जाता है और अगर हम seed की बात करें तो seed जो रहता है वो tuft मतलब की एक थम कठोर जैसा वो sunrachuna लिया रहता है जिसमें silky hairs present रहते हैं जो white color में रहते हैं जिसे हम koma कहते हैं अगर हम इसके pollination की बात करें तो pollination इसमें entomophilis होता है entomophilis मतलब की जो insects के दोवारा pollination का प्रोसस होता है इसमें अगर SLPDSC family के केलोट्रॉपिस प्रोसरा की species के अगर हम बात करें तो इसमें pollinating agenist जो रहते हैं वो butterflies होते हैं इसमें pollination की प्रक्रिया पूरी होती है यह इसका जनरल फॉर्मूला जिसमें जनरल फॉर्मूला का अगर देखे तो bracteate, actinomorphic, bisexual, corolla 5 जो या तो जुड़े होए भी हो सकते हैं या फिर नहीं भी जुड़े हैं अगर जुड़े होए हैं तो इसे हम bracket से denote करेंगे अगर आपस में free है तो आप ब्रैकेट नहीं रहता है corolla जो है वो भी 5 है जो आपस में जुड़े होए है andrasium भी 5 जो आपस में जुड़े होए है और andrasium जो है या पर epipetalus है क्योंकि इस andrasium और carola के बीच में एक line के जुड़े है जिसे हम epipetalus, andrasium जो रहता है carola से attached है इससे यह denote करता है gyneasium भी जो रहते हैं वो epipetalus रहते हैं क्योंकि वो andrasium और carola से attached रहते हैं और इसमें gyneasium 2 है जिसकी ovary जो है वो superior होती है हम इसके अगर calotropis procera species की अगर हम floral diagram और floral formula की बाहत करें तो यह नीचे जो दिया है वो है bractiate, bractiolate जो two side में है bractinomorphic है, bisexual है, carola जो की है 5 जो आपस में जुड़े हुए नहीं है इसलिए वहाँ पर कोई भी जुड़ाया हो नहीं है करola आप देख सकते हैं आपस में जुड़े हुए है जो की five है, aneurysium भी आपस में जुड़े हुए है, five है जो की gynaecium से जाकर के जुड़े हुए है, जो gynaeostagium जिसे हम term कहते है gynaenaecium भी यहाँ पर two है और जिसकी ovary जो रहती है वो superior है अगर हम इसकी economic importance की बात करें तो economic importance में सबसे पहला इंपॉर्टेंस आता है यह ornamental है इसे हम garden area में या फिर पार्क में या फिर बालकनी में हम इसे show plant या ornamental की तरह हम इसे रख सकते है इसका पहला species है SLPS जिसे हम silkweed भी कहते हैं केरलुमा species भी ornamental की तरह act करती है होया जिसे हम wax wine कहते हैं यूर्निया जिसमें कैरियन flower जिसका जो flower है वो star fish या star shaped flower रहता है oxy petalum जिसे princess of night कहा जाता है या flower blue color में रहते हैं light blue color के जो रात में अगर हम इसे देखे तो बहुत ही सुन्दर दिखता है और बहुत ही अच्छा लगता है यह stefalia family जो cactus form में रहता है और यह stefanotis family जो कि यह जो पूरे species हैं सब क्या हैं पूरे ornamental plant की तरह या act करते हैं अगर हम कुछ species की बात कर रहे हैं जैसे Asclepias cura sapica, Calotropis gigantia, Cosmotygma racymousa, Tylophora tanuus, Marsdenia royali, Laptadenia pyrotechnica तो यह species जो हैं वो cordage, twines, fishing nets, etc के लिए भी इसे हम यूज करते हैं हम इस family के species से dye का भी formation करते हैं जैसे के होता है Indigo dye उसे हम एक species आती, Marsdenia, Tintoria उस species से हम इसे obtained करते हैं और इसे dye form में हम यूज करते हैं एक species है जो है Mattelia अगर हम इस species की बात करें तो इसके latex से हमें arrow poison मिलता है या arrow poison जिसे हम insects या फिर mosquitoes हो गए उसे हम kill करने का भी काम कर सकते हैं medicinal plants के अगर हम बात करें तो इसका जो कैलोट्रॉपिस जो पुरॉसरा जो species है उसके root को हम cuff, colon cuff अगर होता है तो उसके लिए एक treatment way या फिर curable way में उसे हम use करते हैं एक species है जिसे हम कहते है जिन्मया जिन्नेमा सिल्वेस्ट्री इस species का multiple use किया जाता है या anti-diabetic है anti-inflammatory है antimicrobial है weight loss के लिए इसका काम किया जाता है viral disease अगर होते हैं तो इसके लिए भी काम किया जाता है अगर आपको anxiety है या किसी चीज़ में obsession हो रहा है तो इससे भी हम लोग use करते हैं अगर आपको nausiness feeling हो रहा है वामिटिंग आ रही है तब भी हम इस species के root या फिर जो बा होता है hemidesma syndicus species के root के अगर जो juice होता है या फिर अगर उसके crush करके खाया जाए या उसे consume किया जाए तो उसे urinary या फिर skin diseases जो रहते है वो ठीक हो तो यह कुछ characters थे असलपीडियसी family के जिसमें आते है वेजिटेटिव characters, floral characters और economic importance तो आज का वीडियो में इतना ही था हम आप वीडियो में तब तक के लिए आप लोग सभी stay safe and take care